Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में आपको Honda Unicorn BS6 के कुछ ऐसे चीज़ें बताऊंगा जिससे आपको SP 125 छोड़कर यूनिकॉर्न लेना सही रहेगा, इस डिसीजन पर आप सही उतरेंगे। तो गाइस वीडियो में बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। सबसे पहला फीचर आता है इसके अंदर एबीएस देखने को मिलता है। यूनिकॉर्न के अंदर सिंगल चैनल एबीएस दिया जाता है ब्रेकिंग सिस्टम के साथ, जो कि SP 125 के अंदर मिसिंग होता है। एबीएस होता है एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, जो कि बहुत अच्छे से वर्क करता है और एक्सीडेंट के चांसेस कम हो जाते हैं एबीएस रहने की वजह से। SP 125 के अंदर डिस्क का ऑप्शन आता है, CBS का ऑप्शन आता है, लेकिन ABS का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। और अगर ABS का ऑप्शन आता है तो और महंगी होगी SP 125, इसलिए होंडा लॉन्च भी नहीं करता इसके अंदर ABS। तो यूनिकॉर्न के अंदर ABS available है, इसकी वजह से SP 125 से बेहतर ब्रेकिंग यूनिकॉर्न की देखने को मिलती है। नेक्स्ट है टैकोमीटर। टैकोमीटर आपको SP 125 के फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल के अंदर देखने को नहीं मिलता। हालांकि अच्छे खासे फीचर्स आते हैं, टैकोमीटर मिसिंग देखने को मिलता है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। रही बात यूनिकॉर्न के इंस्ट्रूमेंट कंसोल की, तो आपको फुल एनालॉग मिलता है जिसके अंदर आपको अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन मिलती है विथ टैकोमीटर। तो टैकोमीटर बहुत अच्छा देखने को मिलता है, मतलब यूनिकॉर्न के अंदर आता है, SP 125 के अंदर मिसिंग है, इसलिए यूनिकॉर्न यहाँ पर भी बेटर निकल के आती है SP 125 की फुल डिजिटल मीटर के सामने। नेक्स्ट पॉइंट है monoshock. Unicorn BS6 के अंदर आपको सस्पेंशन सेटअप के अंदर मोनोशॉक देखने को मिलता है रियर में। यहीं SP 125 को देखते हैं तो SP 125 में आपको मोनोशॉक नहीं मिलता, ट्विन स्विंग आर्म आते हैं, 5 टाइम एडजस्टेबल। यूनिकॉर्न का मोनोशॉक बहुत ज़्यादा अच्छा है और कंफर्टेबल राइड प्रोवाइड करता है, जो कि SP 125 के ट्विन स्विंग आर्म से बहुत ज़्यादा बेहतर आता है। अगर फ्यूचर में अपडेट्स होंगे SP 125 के अंदर मोनोशॉक के साथ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यूनिकॉर्न यहाँ पर आगे निकल जाती है SP 125 के सामने। कंफर्ट लेवल ज़्यादा अच्छा आता है मोनोशॉक की वजह से और सस्पेंशन सेटअप ऑलराउंडर है यूनिकॉर्न का सिटी के लिए या फिर हाईवे के लिए। तो मोनोशॉक रहने की वजह से SP 125 पीछे रह जाती है, यूनिकॉर्न के अंदर मोनोशॉक रहता है, SP 125 के अंदर नहीं आता। नेक्स्ट पॉइंट है वाइड टायर को लेकर। SP 125 के अंदर बहुत पतले टायर आते हैं, अस्सी सौ अठारह अठारह इंच के अलॉय व्हील आते हैं, अस्सी एम एम के टायर आते हैं। यही यूनिकॉर्न को देखें तो फ्रंट में आपको 80 सेक्शन का ही टायर मिलता है, रियर में आपको 100 सेक्शन का टायर देखने को मिलता है, जो कि SP 125 से बहुत बेहतर है, अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करता है और अच्छे से चलता भी है, मतलब ज़्यादा टिकाऊ होता है टायर। मोटा होने की वजह से ग्रिप तो मिलती है, कॉर्नरिंग कर सकते हैं। और SP 125 का टायर पतला होने की वजह से एक तो लुक बेकार हो जाता है। और यही यूनिकॉर्न को देखते हैं तो यूनिकॉर्न लुक्स में भी आगे निकलती है, ग्रिप में भी आगे निकलती है और स्टेबिलिटी भी अच्छा प्रोवाइड करता है इसका 100 सेक्शन का रियर वाला टायर। SP 125 के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन कंपनी को देना चाहिए था मोटा टायर, जिसकी वजह से लुक थोड़ा बहुत ख़राब होता है। अगर 125 सीसी कैटेगरी में दूसरी बाइक को देखते हैं जैसे कि ग्लैमर एक्सटेक हो गई, तो ग्लैमर के अंदर भी आपको 100 सेक्शन का टायर मिलता है और SP 125 के अंदर 80 सेक्शन का। तो 80 सेक्शन का टायर पतला रहने की वजह से अच्छा नहीं लगता SP 125 पर। नेक्स्ट पॉइंट है यूनिकॉर्न के अंदर आपको 13 लीटर की टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है।
जो कि आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव में 11 लीटर की मिलती है। दो litre tank capacity S P one twenty five के अंदर कम आती है as compare to Unicorn thirteen litre. तो यहाँ पर भी यूनिकॉर्न इससे बहुत आगे निकल जाती है। एक तो माइलेज कम है यूनिकॉर्न का, फिर भी दो लीटर टैंक कैपेसिटी होने की वजह से कवर अप हो जाता है। तो मैं कहूँगा एस पी वन ट्वेंटी फाइव के अंदर और बड़ी टैंक कैपेसिटी होनी चाहिए थी अगर यूनिकॉर्न से कंपटीशन देते हैं तो। तो यहाँ पर भी Unicorn S P one twenty five को बीट कर देती है in terms of tank capacity. और नेक्स्ट पॉइंट है बिल्ड क्वालिटी को लेकर। यूनिकॉर्न की build quality one of the best है। अगर एस पी वन ट्वेंटी फाइव के फाइबर से कंपेयर करते हैं तो यूनिकॉर्न के अंदर उतना ज़्यादा फाइबर यूज़ किया नहीं जाता जितना एस पी वन ट्वेंटी फाइव के अंदर यूज़ किया होता है। यूनिकॉर्न की ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिलती है as compare to S P one twenty five. S P one twenty five के अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जैसे कि टैंक के ऊपर श्राउड्स आते हैं, कॉल आते हैं, और वहाँ पर ज़्यादातर मतलब एस पी वन ट्वेंटी फाइव के अंदर आपको ज़्यादातर प्लास्टिक बहुत ज़्यादा, फाइबर बहुत ज़्यादा यूज़ किया हुआ देखने को मिलता है। यूनिकॉर्न के अंदर आपको उतना ज़्यादा प्लास्टिक नहीं मिलता और ऊपर से build quality S P one twenty five से बेटर आती है, क्योंकि यूनिकॉर्न थोड़ी प्रीमियम बाइक है as compare to S P one twenty five. तो यहाँ पर भी यूनिकॉर्न बिल्ड क्वालिटी में आगे निकल जाती है एस पी वन ट्वेंटी फाइव के बिल्ड क्वालिटी के सामने। अब बात कर लेते हैं लास्ट पॉइंट की। तो आपको यूनिकॉर्न के अंदर 163 सीसी का इंजन मिलता है as compare to 125 CC S P one twenty five engine. तो यहाँ पर बड़ा इंजन मिलता है, 12.9 पी एस की पावर मिलती है, 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है विद 5 स्पीड गियर बॉक्स। तो यहाँ पर आपको बड़ा इंजन मिलने के साथ साथ परफॉर्मेंस बढ़ जाती है, माइलेज कम हो जाता है वो अलग बात है, लेकिन आपको performance as compare to S P one twenty five बहुत ही अच्छी मिलती है। यूनिकॉर्न के अंदर परफॉर्मेंस बहुत अच्छी देखने को मिलती है, मिड रेंज हो गई, टॉप एंड हो गई, या फिर अपन कंपेयर करें इसे इनिशियल से तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव से बेटर परफॉर्मेंस आपको यूनिकॉर्न के अंदर देखने को मिल जाती है। और S P one twenty five एक सौ पच्चीस सी सी कैटेगरी की बाइक होने की वजह से उसके अंदर कम परफॉर्मेंस आती है और प्राइस भी कम है, उसके हिसाब से वो सही है। लेकिन अपन यूनिकॉर्न के परफॉर्मेंस से कंपेयर करेंगे तो यूनिकॉर्न बहुत आगे निकल के आती है एस पी वन ट्वेंटी फाइव के परफॉर्मेंस के साथ। और इसी के साथ आपको बता दूं, इतना बड़ा इंजन रहने के बावजूद 55 से 60 का माइलेज निकलती है अपनी यूनिकॉर्न बी एस सिक्स, जो कि एस पी वन ट्वेंटी फाइव साठ से पैंसठ का निकलती है। पाँच से दस के एम पी एल का mileage S P one twenty five से ज़्यादा देखने को मिलता है आपको। लेकिन उतना माइलेज के लिए आप कॉन्शियस नहीं है तो आपके लिए यूनिकॉर्न बेटर रहेगी अगर आप एस पी वन ट्वेंटी फाइव और यूनिकॉर्न के बीच में कंपेयर करते हैं तो। और रही बात परफॉर्मेंस के साथ टॉप स्पीड की, तो टॉप स्पीड भी एस पी वन ट्वेंटी फाइव से बेहतर निकाल के देती है यूनिकॉर्न बी एस सिक्स। और एक बात अच्छी आती है यूनिकॉर्न बी एस सिक्स की, वो है इसकी रिफाइनमेंट लेवल्स। इंजन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एंड रिफाइंड आता है और बहुत ही लो साउंड करता है। एस पी वन ट्वेंटी फाइव का इंजन स्मूथ आता है, लेकिन यूनिकॉर्न से कंपेयर करते हैं तो ज़्यादा स्मूथ देखने को नहीं मिलता एस पी वन ट्वेंटी फाइव का इंजन। तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव यहाँ पर भी कम रह जाती है यूनिकॉर्न के सामने। तो गाइज आज के वीडियो में मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बताए जो कि यूनिकॉर्न के अंदर आते हैं और एस पी वन ट्वेंटी फाइव के अंदर मिसिंग है या फिर कम आते हैं as compare to Unicorn B S six. अब दोनों बाइक में आप कंफ्यूज होंगे तो आपको बता दूं, जिसको ज़्यादा माइलेज वाली बाइक चाहिए, परफॉर्मेंस उनके लिए प्रायोरिटी नहीं है और थोड़े बहुत फीचर्स चाहिए, अच्छे लुक्स के साथ स्पोर्टी लुक्स चाहिए, तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव को प्रेफर करना चाहिए अगर आपको लेना है तो।
और रही बात यूनिकॉर्न की, तो यूनिकॉर्न बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, रिफाइंड और वेल बिल्ड बाइक देखने को मिलती है, जिसके अंदर उतने ज़्यादा फीचर्स नहीं आते, लेकिन आपको अच्छी रिलायबल बाइक प्रोवाइड, मतलब रिलायबिलिटी बहुत अच्छी प्रोवाइड करती है यूनिकॉर्न, जो कि एस पी वन ट्वेंटी फाइव के अंदर कम आती है as compare to Unicorn B S six. और रही बात प्राइसिंग की, तो दोनों बाइक की प्राइस में आपको लगभग तीस हज़ार का डिफरेंस देखने को मिलता है। एक लाख नौ हज़ार ऑन रोड पड़ती है एस पी वन ट्वेंटी फाइव और यूनिकॉर्न पड़ती है एक लाख अड़तीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार तक ऑन रोड। तो गाइस आज के वीडियो में मैंने आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव छोड़कर यूनिकॉर्न लेने में क्या क्या फ़ायदा होता है ये सब बताया। तो गाइस बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज के वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।